मटर को ग्राइंड करके हमने आटे में गूंद लिया है और इसको जो है वो कहते हैं इसकी हमने पूरियाँ बनाई हैं और कुछ की हमने जो है वो कचौरियाँ बनाई हैं। ये बहुत ही लजीज मज़ेदार बन, बनती हैं। आप भी इसको एक बार ट्राई कीजिएगा बनाकर। देखिए इसके अंदर हमने जो है वो कहते हैं आलू की फिलिंग करी थी तो देखिए कितनी मज़ेदार सी लग रही हैं आप। जब आप इसको खाएँगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा लुत्फ़ आएगा। और इस चटनी जो है लाल चटनी हमने बनाई है लहसुन अदरक वो लहसुन अदरक और क्या कहते हैं टमाटर।
अस्सलाम वालेकुम कौसर का जहाँ में खुश आमदीद और वेलकम. आज हम मटर की पूरियाँ बना रहे हैं। इसके लिए हमने एक कप मटर और तीन चार हरी मिर्चें लेकर उसको ग्राइंड कर लिया था अच्छी तरह से और उसमें जो है वो आटे में मिक्स कर दिया। थोड़ा सा पानी डाला और उसको गूंद लिया है हमने आटे को और इसमें हमने हाफ़ टी स्पून जो है वो ज़ीरा और हाफ़ टी स्पून ही हमने इसमें अजवाइन डाली है। इसको हमने अच्छी तरह से गूंद कर और एक चमचा ऑयल लगाकर इस पर रख दिया है। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम रखते हैं और फिर इसके बाद पूरियाँ तैयार करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और फिर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना तो बनता है और शेयर करना भी बनता है, क्योंकि जब वीडियो पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में आप ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि उन्हें भी मालूम हो कि क्या कहते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई है। तो फिर मिलते हैं जब थोड़ी देर के बाद इसको फिर फ्राई करेंगे।
कचौरी की फिलिंग बनाने के लिए इसमें हमने हाफ़ टी स्पून ज़ीरा और हाफ़ टी स्पून ही जो है राई डाली है और उसके बाद इसमें थोड़ी सी प्याज कटिंग करके और इसके क्या कहते हैं हरी मिर्चें जो है वो कटिंग करके डाली हैं बारीक बारीक। अब इसके बाद जो है इसमें हम इसको फ्राई करके इसमें तो आलू मिक्स करेंगे और फिर थोड़ा सा नमक डालेंगे और क्या कहते हैं इसके साथ साथ रेड चिली फ्लेक्स भी इसमें डालेंगे। आलू के साथ जो है वो क्या कहते हैं फ्राई हो जाएँगे और फिर इसको हम मज़ेदार यम्मी सा फिलिंग बनाकर जो है वो अपनी कचौरियों में भरेंगे।
ये कचौरी बनाने के लिए हमने एक रोटी ली, बेल ली थी और उसके बाद उसकी कटिंग जो है ना हमने इस कटर से जो है वो कटिंग कर ली है और उसके बाद जो है अपनी फिलिंग इस पर भर कर अब दूसरी दूसरी पूरी का जो हिस्सा है वो उसके ऊपर रख कर चिपका देंगे और फिर इसको हम फ्राई करेंगे। ये हमने पूरियाँ जो है वो काट ली थी। ये हमारा ऑयल गर्म हो, है, हो गया है। अब इसके अंदर हम सबसे पहले जो है वो अपनी कचौरियाँ डालेंगे। बाकी तो सब चीज़ें पकी हुई हैं इसके अंदर, तो सिर्फ फ्राई करना है हमने।
ये देखिए, सादी पूरियाँ भी हमने बेल ली हैं और इनको जो है हम फ्राई करना है बस।
ये लीजिए, मज़ेदार सी हमारी यम्मी सी जो है वो मटर की जो है पूरियाँ और कचौरी तैयार हो गई है। कुछ हमने पूरियाँ बना ली हैं इसकी सादी और इसके साथ चटनी है, ये रेड चटनी है और कुछ के अंदर जो है ये हमने फिलिंग भर दी थी। ये देखिए, ये हमारी कचौरी की टाइप की बन गई है, इसमें आलू की फिलिंग भर दी थी हमने। ये मज़ेदार सी यम्मी सी हमारी कचौरियाँ भी बन गई, मटर की कचौरियाँ और ये हमारी पूरियाँ बन गई। अब इसको जो है वो चटनी के साथ खाएँ या आप सादी खाएँ, ये दोनों सूरतों में मज़ेदार लगती हैं। कुछ हमने छोटी छोटी बना ली हैं बच्चों के लिए, बना ली हैं कि कहते हैं बच्चे भी खुश हो जाएं, बच्चे भी मज़ेदार इसका लुत्फ़ उठाएं। यम्मी सी हमारी जो है वो ये डिश तैयार हो गई है, बहुत जल्दी से बन गई है ये। बस इसको आटा गूंद कर जो हमने 15-20 मिनट के लिए रखा था, बस इतना ही टाइम लगा, बाकी तो इसको फ्राई करने में कुछ भी टाइम नहीं लगा। तो थोड़ा सा खाकर मैं आपको बताती हूँ कि कितनी लजीज मज़ेदार बनी है ये, यम्मी, सच इतनी मज़ेदार यम्मी बनी है ना ये, मैं आपको बता नहीं सकती। आप बनाएंगे जब भी आपको पता चलेगा, उससे पहले कुछ भी टाइम नहीं लगा। तो फिर, फिर इजाज़त दीजिए कौसर को, कौसर के जहाँ से मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा।